हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आप सभी का स्वागत है my recipes की किचन में। आज हम बना रहे हैं बिल्कुल मार्केट जैसे नमकीन पारे और बिल्कुल ही इजी तरीके से। तो चलिए इसे बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ हमने मैदा लिया है 250 ग्राम, इसमें डाल देंगे नमक 1 चम्मच और यहाँ मैंने जो ज़ीरा लिया है, यहाँ मैंने शाही जीरा जिसे कहते हैं वो लिया है। यहाँ पे मैंने जो अपन रेगुलर इस्तेमाल करते हैं वो ज़ीरा नहीं लिया है, तो इसमें शाही जीरा डाल दिया है और अभी इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो नमक और शाही जीरा होता है ये बहुत अच्छा टेस्ट देता है नमकीन पारे में। और यहाँ पे अभी डाल देंगे हम गरम तेल। तो यहाँ पे मैंने 3 बड़े चम्मच गरम तेल लिया है और बिल्कुल कड़क गरम करना है हमें, ताकि जो हम नमक पारे बनाएं ये बहुत ज़्यादा ही खस्ता बनते हैं। तो इसे अच्छे से हमने पहले विस्क से मिक्स कर लिया है ताकि हाथ में जो गर्म तेल है वो हाथ में ना लगे। और जब हल्का गर्म रह जाता है तो उसके बाद में इसे हाथ से अच्छे से मसल लेंगे। तो लगभग हमें इसे 2 से 3 मिनट तक हाथ से अच्छे से मसलते रहना है। आप इसे जितना अच्छे से मसलेंगे उतने ही अच्छे हमारे नमकीन पारे बनके रेडी हो जाएंगे, बिल्कुल मार्केट जैसे लगेंगे। तो यहाँ हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लिए है और अब इसमें ऐड करेंगे हम पानी। तो अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है और इसमें डालेंगे हम पानी। तो यहाँ मैं ठंडे पानी से ही इसे लगा रही हूँ आटे को। तो हम जितना पानी रिक्वायर्ड है उतना ही पानी इसमें इस्तेमाल करना है और इसे हम बिल्कुल बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं, इस तरीके से आटा लगाना है। और यहाँ हमारा आटा बिल्कुल बन के रेडी है और डो बिल्कुल बहुत अच्छे से तैयार हो गया है। इसे थोड़ा सा मसल लेंगे और अभी इसे रेस्ट करने के लिए रखेंगे हम 20 से 30 मिनट तक के। तो इसे रेस्ट करने के लिए ढक देते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन है, उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। और यहाँ अच्छे से 30 मिनट्स हो गए हैं। हमारा जो आटा है बहुत अच्छे से रेस्ट हो गया है और बहुत अच्छे से फूल गया है। अब हम यहाँ पे इसे एक रोटी सी बेलना है। तो यहाँ मैं प्लेटफॉर्म का यूज़ कर रही हूँ रोटी बेलने के लिए। तो हमने थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट कर लिया है और एक लोई ली है जिसे हमें बिल्कुल पतला सा बेलना है। तो यहाँ पतला सा बेलने के लिए प्लेटफॉर्म बहुत बेहतर रहता है, आप बहुत अच्छे से बेल सकते हैं। तो इसे बिल्कुल पतली सी रोटी बेलना है, मोटी बिल्कुल नहीं रखना है। इसे आप जितना अच्छे से पतला बेलेंगे उतने ही अच्छे हमारे नमकीन पारे बनके रेडी हो जाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने बहुत बड़ी सी और बिल्कुल पतली सी रोटी बेली है और अभी इसे स्ट्रिप्स में हम काट लेंगे। तो यहाँ मैंने पारे काटने की जो चम्मच होती है उससे काट लिया है और अभी इसे हम डायमंड शेप देंगे। तो थोड़ा सा हमने इसे तिरछे में काट लेना है। तो यहाँ हमने डायमंड शेप दे दिया है। यहाँ आप देख सकते हैं बिल्कुल डायमंड शेप में आ गए हैं। और एक साइड में हमने गर्म तेल करने के लिए रख दिया था, उसमें हमने नमक पारे डाल दिए हैं। और अभी इसे हमें फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक के। तो हमने इसे हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। और जैसे ये बबल्स जो है ये थोड़े कम हो जाते हैं तो फ्लेम को भी थोड़ा सा कम कर लेना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं बबल थोड़े कम हो गए हैं, तो हमने जो फ्लेम है उसे थोड़ा कम कर दिया है। जितना आप इसे अच्छे से फ्राई करेंगे उतने ही अच्छे ये खस्ता तैयार होंगे। तो इसे गोल्डन ब्राउन होने तक के हमने फ्राई कर लेना है। तो यहाँ देख सकते हैं इसे मीडियम फ्लेम पे हमने अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया है और अब इसे हम निकाल लेंगे। तो इसे निकालते वक्त में भी हमें छन्नी में निकाल लेना है ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो पूरा निकल जाए। तो इसे हम निकाल लेते हैं छन्नी में और अब तैयार करेंगे हम मसाला। तो यहाँ मसाला तैयार करने के लिए मैंने लिया है चाट मसाला। चाट मसाला 1 बड़ा चम्मच लिया है, काला नमक 1/4 चम्मच लिया है, रेगुलर नमक 1/4 चम्मच लिया है और यहाँ जो लाल मिर्च का पाउडर है यहाँ हमने लिया है आधा चम्मच। क्योंकि यहाँ पे जो नमक है हमने नमक की क्वांटिटी इसलिए कम की है क्योंकि चाट मसाले में भी नमक है और हमने पहले नमक पारे में भी नमक डाल दिया था, इसीलिए हमने इसमें नमक की क्वांटिटी थोड़ी कम कर दी है। तो हमने सारे मसाले कटोरी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ जो मसाला है ये भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो मसाला बनके रेडी हो गया है। अभी इसे डालना है हमें नमक पारे के ऊपर। तो मैंने एक जगह थोड़ी सी बड़ी सी कढ़ाई या जो भी आपके पास में बड़ी सी परात वगैरह हो उसमें लेना है पूरे नमक पारे और ये जो हमने मसाला तैयार किया है ये उसके ऊपर छिड़क देंगे और छिड़कने के बाद में उसे मिक्स कर लेना है। और जब नीचे की ऊपर की साइड नमक पारे आते हैं वापस थोड़ा सा मसाला उसके ऊपर डाल देंगे। तो इस तरीके से हमारे जो नमकीन पारे हैं वो बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। कि हमारे नमकीन पारे बिल्कुल मार्केट जैसे बन के रेडी हो गए हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो नीचे लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और भी नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में नोटिफिकेशन की बेल प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.